हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले आप लोग GVF के डिफरेंट प्रोफाइल्स के बारे में आ, सीख चुके हैं। अभी आप लोगों को जो एग्ज़ाम्पल एक लेना है, इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इस तरह पूछे जाते हैं कि आ, किस तरीके का प्रोफाइल है, मतलब एक क्वेश्चन दे दिया जाएगा उसमें और आपको ये बताना होगा कि उस क्वेश्चन में जो प्रोफाइल हो रहा है वो कैसा हो रहा है। तो जो प्रोफाइल होगा, मतलब ये कैसे हम लोग पहचानेंगे कि कौन सा प्रोफाइल है, तो कोई भी प्रोफाइल क्या होता है आपका यूनिफॉर्म डेप्थ, क्रिटिकल डेप्थ और एक्चुअली में जिस डेप्थ में फ्लो हो रहा है वो डेप्थ की रिलेटिव पोजीशंस ये डिफाइन करती हैं कि किस तरीके का फ्लो हो रहा है। अगर आपको ध्यान हो तो इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आप लोगों को एक टेबल दिखाई थी। उस टेबल में वाई, वाई नॉट और वाई सी इन तीनों की रिलेटिव पोजीशंस पे आपका आ, काम किया गया था। ठीक है, तो और इससे भी पता चल जाता है रिलेटिव पोजीशंस अगर उनकी पता है आपको तो आप ये पता कर सकते हैं कि किस तरीके का फ्लो हो रहा है, किस कौन सा प्रोफाइल बन रहा है। ठीक, तो मतलब इतना बात तो क्लियर है कि हमें ये जानने के लिए कि कौन सा प्रोफाइल बना है, हमें चाहिए वाई, वाई नॉट और वाई सी, हमें तीन चीज़ें चाहिए बस। ठीक है, और बॉटम स्लोप पता होना चाहिए कि बॉटम स्लोप कैसा है। अगर निगेटिव होता है तो एडवर्स स्लोप होगा, अगर ज़ीरो हो जाता है तो हॉरिजॉन्टल हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी होंगी। अब देखिए, अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आप करेंगे तो आपको ज़्यादा तरीके से समझ में आ जाएगा। Rectangular channel with a bottom width of four metre. एक रेक्टेंगुलर चैनल है जिसका बॉटम विथ जो है वो फोर मीटर है। ये देखिए, हमने एक रेक्टेंगुलर चैनल बना दिया है और उसका बॉटम विथ जो है वो फोर मीटर कर दिया है। आगे देखिए, bottom has bottom width of four metre has a bottom slope of zero point zero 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 eight. Bottom slope जो है वो है zero point zero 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 eight. ये देखिए, बॉटम स्लोप हमने यहाँ पे लिख लिया है zero point zero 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 eight. अब अगर बॉटम स्लोप की वैल्यू ये है तो ये एटलीस्ट एडवर्स स्लोप नहीं हो सकता है, हॉरिजॉन्टल स्लोप नहीं हो सकता है। ये गया तीन कैटेगरी में, या तो ये क्रिटिकल स्लोप होगा, या तो ये माइल्ड स्लोप होगा, या ही या तो फिर ये स्टीप स्लोप होगा। इतना तो क्लियर है, इन तीनों प्रोफाइल में से कोई एक प्रोफाइल होगा ये। ठीक, आगे देखते हैं। Has a discharge of 1.50 metre cube per second. Discharge इसका गिवन है 1.50 metre cube per second. Next देखते हैं, in a gradually varied flow in this channel GVF है in this channel the depth at a certain location is found to be 0.30. The depth at certain location is found to be 0.30 meter. ये जो डेप्थ दिया गया है वो हमारी किसी भी टाइम पे एक डेप्थ है। किसी भी टाइम पे जब एक डेप्थ हम लोग बोलते हैं, किसी भी टाइम पे किसी भी लोकेशन पे जब हम लोग डेप्थ बोलते हैं तो उस डेप्थ को हम लोग इंडिकेट करते हैं वाई अल्फ़ाबेट से। ठीक है, तो ये रहा वाई डेप्थ जो कि 0.30 मीटर है और ये आपको क्वेश्चन में गिवन ही होगा। ये तो किसी भी इंस्टेंट की बात है, किस जगह पे प्रोफाइल कैसा है ये बताने की बात हो रही है, तो ये डेटा आपको गिवन होगा हमेशा। Assuming n equal to 0.016, n क्या है, रफनेस कोफिशिएंट है यानी मैनिंग्स कोफिशिएंट है और इसकी वैल्यू है 0.016, ये है 0.016। इसके बाद देखिए determine the type of GVF profile. GVF profile का हमें टाइप बताना है। तो जब GVF प्रोफाइल का टाइप बताना है तो यानी हमें ये ये पता करना पड़ेगा कि तीनों की रिलेटिव पोजीशंस क्या हैं, वाई, why not और वाई सी की रिलेटिव पोजीशंस क्या हैं, हमें ये पता होना चाहिए। तो हमें वाई तो देखिए गिवन है, हमें वाई तो गिवन है, तो हमें सिर्फ दो वैल्यूज चाहिए, एक वैल्यू चाहिए हमें why not और दूसरी वैल्यू चाहिए हमें वाई सी, जो यहाँ पर गिवन नहीं है। तो मैंने आपको बताया था कि वाई, why not की वैल्यू के लिए हमारे पास दो इक्वेशंस होते हैं, एक मैनिंग्स इक्वेशन होता है, एक चेजी इक्वेशन होता है। तो मैनिंग्स इक्वेशन या चेजी इक्वेशंस में से कौन सा इक्वेशन यूज़ करना है ये बात डिफाइन करेगा कि हमें डेटा कौन सा गिवन है। तो अगर आप ध्यान दें तो आपको दिया गया है मैनिंग्स रफनेस कोफिशिएंट। जब मैनिंग्स रफनेस कोफिशिएंट दिया गया है तो चेजी आप यूज़ नहीं कर सकते, आप यूज़ करेंगे मैनिंग्स, मैनिंग्स फार्मूला यूज़ करेंगे। ये एक चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ ये देखिए कि आ, आपको क्या करना है, वाई सी कैलकुलेट करना है। वाई सी कैलकुलेट करने का सिर्फ एक ही फॉर्मूला होता है, Q square by G A cube by T. इस फॉर्मूले से आप वाई सी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले आप कैलकुलेट करिए यूनिफॉर्म डेप्थ यानी normal depth Y naught. Chezy Chezy का इक्वेशन लिखते हैं, देखिए सॉरी मैनिंग्स इक्वेशन लिखते हैं। मैनिंग्स इक्वेशन जो है वो है Q equal to A by N R की power two by three S naught की पावर वन बाई टू, जिसमें से के की वैल्यू, क्यू की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, एस नॉट की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, क्यू जो है वो है आ, कितना डिस्चार्ज हो रहा है मीटर क्यूब पर सेकेंड में, और एस नॉट जो होता है वो बेड स्लोप होता है, और ए जो होता है वो होता है क्रॉस सेक्शनल एरिया, लेकिन नॉर्मल डेप्थ को लेकर क्रॉस सेक्शनल एरिया।
अब जब बात हो रही है नॉर्मल डेप्थ को लेकर क्रॉस सेक्शनल एरिया की, रेक्टेंगुलर चैनल है मतलब विथ इनटू हाइट होगा, लेकिन हाइट ऑफ वाटर तो पता ही नहीं है, वही निकालना ही है। तो क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या हो गया, बी इंटू why not, जिसमें से why not जो है वो अननोन है और बी इक्वल टू फोर है, तो ये हुआ फोर इंटू why not. ठीक, दूसरा roughness coefficient, roughness coefficient already given है। आर ये क्या होता है, radius, hydraulic radius. Hydraulic radius भी आपको नहीं पता है तो इसके लिए फॉर्मूला होता है hydraulic radius equal to A by P, जिसमें से ए क्या है, क्रॉस सेक्शनल एरिया है, और पी क्या है, वेटेड पेरीमीटर है। क्रॉस सेक्शनल एरिया अभी अभी आप लोगों ने निकाला, वो क्या है, फोर why not है। वेटेड पेरीमीटर निकाल लेते हैं। देखिए वेटेड पेरीमीटर क्या होता है, जैसे ये है आपका एक रेक्टेंगुलर चैनल है, वाटर जो है why not जो है वो यहाँ से यहाँ तक है और बी जो है ये डेप्थ यहाँ से यहाँ तक है। तो जो वेटेड पेरीमीटर होता है ना वो यहाँ से यहाँ तक होता है, यहाँ से ये, ये पूरा और ये पूरा, मतलब कि y naught plus B plus y naught. ठीक, ये तीनों चीज़ों को अगर आप प्लस कर देंगे तो आपको वेटेड पेरीमीटर मिल जाएगा, जो कि हमने यहाँ पे देखा कि why not और why not दोनों ही अननोन हैं, तो फिर वो क्या हो जाएंगे, प्लस टू why not हो जाएगा, four plus two y naught. तो आर की वैल्यू भी हमें मिल गई in terms of y naught. फिर हम क्या करेंगे, ये जो हमने सारी वैल्यूज़ अभी निकाली हैं, जो हमने सारी वैल्यूज़ अभी निकाली हैं ए की, आर की, ये और जो वैल्यूज़ हमें पता है उन सारी वैल्यूज़ को इस इक्वेशन में रख देते हैं। जब इस इक्वेशन में रख देंगे तो वैल्यू, तो इक्वेशन हमें ये मिल जाएगा, क्योंकि क्यू जो गिवन है 1.5 metre cube per second, cross sectional area four y naught है, एन की वैल्यू 0.016 है जो कि ऑलरेडी गिवन है, आर का वैल्यू है two y naught divide by two plus y naught और एस not का वैल्यू है 0.0008। जब आप इस इक्वेशन को देखेंगे तो इस इक्वेशन में सिर्फ एक ही अननोन है, y naught, y naught, y naught. जब y naught, y naught, y naught equation है तो अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो एक फाइनल एक इक्वेशन बन जाएगा। जैसे एक इस इक्वेशन को सॉल्व करना मैं अभी आप लोगों को एक बार बता देती हूँ, हमने ये वैल्यूज़ जो हैं वो कैसे निकाली हैं। ये वैल्यूज़ कुछ इस तरह निकली हैं कि 1.5 multiplied by 0.016 divide by 4 divide by 2 की पावर टू बाई थ्री। जब हम लोग इतना करेंगे तो वैल्यू हमें मिलेगी क्या, six into ten to the power minus का थ्री।
और इधर इसको सॉल्व करेंगे zero point zero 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 eight की पावर वन बाई टू, जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू हमें मिलेगी zero point zero four four eight nine eight. ठीक, अब इस वैल्यू को और सॉल्व करेंगे अगर हम, तो हमें क्या मिलेगा कि ये ये वैल्यू कैसे आएगी, ये वैल्यू जो आई है वो है six into ten to the power minus का सिक्स, और इस वैल्यू को डिवाइड कर दिया है तो हमें ये वैल्यू मिल गई है। और ये जो है two into two plus y naught की पावर टू बाई थ्री, इसको इधर मल्टीप्लाई कर दिया है, ये इधर हो जाएगा। और ये पूरा हो गया क्या, why not की पावर, पावर क्या है two by three plus one, यानी ये हो गया फाइव बाई थ्री, यही फाइव बाई थ्री इधर है। ठीक, अब आगे देखते हैं। अब हमने क्या किया है, इधर आने से लिए हमने क्या कर दिया है, क्यूब कर दिया है पूरे उसमें, पूरे दोनों साइड हमने क्यूब कर दिया। जब क्यूब कर दिया है तो इसका क्यूब किया तो हमें ये वैल्यू मिली, और टू प्लस why not की power two two by three था तो हो गया टू, इधर फाइव बाई थ्री था हो गया फाइव। अब हम इसको एक्सपेंड करेंगे, ए प्लस बी का square, a square plus b square plus two a b, ये हमने इसको, इसको एक्सपेंड किया और फिर हमने why not की पावर फाइव की साइड ये सारे एलिमेंट्स को हम लेके गए तो हमें नया इक्वेशन मिला कुछ ये। अब फिर अब देखिए इसमें जो y का पावर है वो क्या है, फाइव है, तो ये ऑब्वियसली उससे तो सॉल्व हो नहीं सकता है, आपके कैलकुलेटर से भी सॉल्व नहीं हो सकता और हमारे पास कोई इसको सॉल्व करने का कोई रूल भी नहीं है। तो हमें क्या करना होगा, हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता है और वो क्या है कि ट्रायल एंड एरर मेथड हमें यूज़ करना होगा। ट्रायल एंड एरर मेथड इससे पहले भी मैंने बहुत बार क्लास में आप लोगों को कराया है, मैं फिर से एक बार इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ। ट्रायल एंड एरर मेथड में होता क्या है कि हम अपनी ओर से कोई वैल्यू एज्यूम करते हैं और फिर सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको एक साइड रख देते हैं, दूसरी साइड ज़ीरो करते हैं। अपनी ओर से कोई वैल्यू एज्यूम करते हैं और उस वैल्यू को रख कर हम इक्वेशन की वैल्यू निकालते हैं। जब इक्वेशन की वैल्यू निकालते हैं तो वो वैल्यू अगर पॉजिटिव आ जाती है तो हमें क्या करना होता है, why not की जो वैल्यू हमने मानी है उसे कम करके फिर से निकालते हैं। अगर वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो मतलब ये बात क्लियर होती है कि वैल्यू जो हमने पहले ली थी और जो अभी हमने भी हमने वैल्यू ली है उन दोनों के बीच में ही वैल्यू कहीं एग्जिस्ट करेगी। ठीक, ये सब करते हुए हम इक्वेशन का वो वैल्यू निकालते हैं जो नियर अबाउट ज़ीरो के बराबर हो। ठीक, तो इसमें टाइम लगता है, लेकिन इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये जो क्वेश्चन है ये बुक में दिया हुआ है, लेकिन आप बुक का सोल्यूशन देखने की बिल्कुल कोशिश मत करिएगा क्योंकि वो टेबल्स का यूज़ करके है, दो दो मेथड दिए हुए हैं, टेबल्स का यूज़ करके है, कोफिशिएंट्स का यूज़ करके है, जो कि टेबल या कोफिशिएंट आपको बिल्कुल एग्जामिनेशन हॉल में नहीं दिया जाएगा। जब एग्जामिनेशन हॉल में नहीं दिया जाएगा तो सीधी बात है कि आप वो ना सीखें। वैसे वो भी बहुत ईजी है, आपको सिखाना चाहूँ तो मैं सिखा दूँगी, लेकिन वो किसी काम का नहीं। मैंने इससे पहले भी क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों को सिखाए हैं उस उस मेथड से। तो देखिए अभी ट्रायल एंड एरर मेथड से हमने क्या किया, why not की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फोर रखी और जो इक्वेशन बना था, ये जो इक्वेशन बना था ये, इसमें हमने क्या किया, y naught equal to zero point four रखा। जब ये वैल्यू रखी तो सीधी बात है, ये वैल्यू रखी तो ये पूरा इक्वेशन हमने सॉल्व किया और सॉल्व करने पे वैल्यू जो हमें मिली वो मिली हमें वही ये जो why not जहाँ जहाँ पे दिख रहा है ना वहाँ पे हमने ज़ीरो पॉइंट फोर रखा तो हमें वैल्यू क्या मिली, माइनस का zero point zero zero three five. अब ये वैल्यू जो है वो नियरली इक्वल टू ज़ीरो है, तो यानी ये जो वैल्यू जो हमने एज्यूम की थी हम इसे अडॉप्ट कर सकते हैं। वैसे एक बार में ये वैल्यू एग्जैक्ट आपको मिल जाए ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, मैंने भी तीन चार बार किया और फिर जो वैल्यू एग्जैक्टली लगभग फिट बैठी उस वैल्यू को मैंने यहाँ पर आ, आपके सामने रख दिया है। ठीक, तो मतलब हमें why not तो मिल गया। जब हमें why not मिल गया है तो सीधी बात है अब हमें क्या देखना है, वाई सी का कैलकुलेशन करना है। हमारे पास दो डेप्थ ऑलरेडी हो चुकी हैं, एक हमें why not मिल चुका है, एक हमें वाई मिल चुका है, लेकिन हमें वाई सी अभी तक नहीं मिला है, तो हमें अब वाई सी निकालना पड़ेगा। वाई सी क्या होता है, क्रिटिकल डेप्थ होता है। फॉर्मूला क्या होता है, Q square by G equal to A cube by T, जिसमें से क्यू क्या होता है, फ्लो होता है मीटर क्यूब पर सेकेंड में, जो कि ऑलरेडी हमको गिवन है, कितना है one point five metre cube per second. ठीक, दूसरा क्या दिया हुआ है, जी दिया हुआ है, जी का वैल्यू आपको पता होता है नाइन पॉइंट एट वन। दूसरा जो वैल्यू है वो है टी, टी मतलब top width, top width, top width ये रेक्टेंगल चैनल है, तो ये अगर बेस का विथ है तो यहाँ पर जो भी होगी वो ही टॉप विथ होगी, ये होगी टॉप विथ। तो ये फोर मीटर गिवन है तो ये भी फोर मीटर ही होगा, तो टॉप विथ हो गया four metre. AC cross sectional area, लेकिन किसका यूज़ करके, क्रिटिकल डेप्थ का यूज़ करके, क्रिटिकल डेप्थ का यूज़ करके, मतलब इस समय हम ये मानेंगे कि जो डेप्थ अवेलेबल है यहाँ से यहाँ तक वाटर का वो क्रिटिकल डेप्थ है। क्रिटिकल डेप्थ है तो अब हमारा जो क्रॉस सेक्शनल एरिया बचा वो क्या बना, फोर इंटू वाई सी बचा, फोर इंटू वाई सी बचा, फोर इंटू वाई सी हमने यहाँ पर रखा और इसको सॉल्व किया। तो अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर सिर्फ एक ही अननोन बचता है, तो क्या होता है वाई सी, इधर कोई अननोन नहीं है, ये सिर्फ वाई सी बचता है, तो वाई सी की वैल्यू आराम से निकल आएगी, तो यहाँ पे कोई डिफिकल्टी नहीं है। अब आपको क्या है, तीनों वैल्यूज़ आपको पता हैं। जब तीनों वैल्यूज़ आपको पता हैं तो आप क्या करेंगे, तीनों को आपस में कंपेयर करेंगे। जब आप तीनों को आपस में कंपेयर करेंगे तो एक बात आपको पता होनी चाहिए कि सबसे पहले आप ये देखते हैं कि किस तरीके का स्लोप है, किस तरीके का स्लोप है। जब आप ये देखेंगे तो अगर आप देखो तो why not और वाई सी की वैल्यू को कंपेयर करो। Why not जो कैलकुलेट होकर आई है वो आई है ज़ीरो पॉइंट फोर मीटर और वाई सी जो कैलकुलेट होकर आई है वो है zero point two four three, मतलब why not की डेप्थ जो है वो ज़्यादा है और वाई सी की डेप्थ जो है वो कम है। जब why not की डेप्थ ज़्यादा है मतलब जो नॉर्मल डेप्थ है वो ज़्यादा है, मतलब एन डी एल जो है वो ऊपर होगा और वाई सी यानी सी डी एल जो है वो नीचे होगा। यानी जो आपके पास केस आया अभी तक वो क्या है, ये स्लोप है कुछ, और ये जो लाइन है वो है सी डी एल और ये जो लाइन है वो है एन डी एल, क्योंकि why not जो है वो ज़्यादा है, यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, why not होगा ज़ीरो पॉइंट फोर और वाई सी ज़ीरो पॉइंट ये zero point two four three, तो ये केस होगा, मतलब कि एन डी एल ऊपर है, सी डी एल नीचे है। ये अगर आप देखो तो ये कौन सा क्राइटेरिया है जिसमें एन डी एल होती है ऊपर और सी डी एल नीचे होती है, तो ये होता है माइल्ड स्लोप के लिए, ये है माइल्ड स्लोप के लिए। मतलब इतना बात तो हमें पता चल गया कि ये माइल्ड स्लोप है, लेकिन माइल्ड स्लोप में भी तीन कैटेगरी होती हैं, एम वन, एम टू और एम थ्री। तो प्रोफाइल पूरा जो होता है वो पूरा टाइप ऑफ प्रोफाइल बताना होता है पूरा। तो टाइप ऑफ प्रोफाइल में माइल्ड स्लोप है मतलब एम है, ये तो क्लियर है, लेकिन एम वन है या एम टू है या एम थ्री है, ये बात जो इंस्टेंट ऑफ टाइम में वाटर का डेप्थ है वो डिसाइड करता है। तो अगर आपको ध्यान हो तो जो वाई दिया गया है क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन होता है ये डेटा 0.3, वो क्या होगा उसका भी हम पोजीशन देखेंगे। तो 0.3, तो देखिए why not की जो वैल्यू है वो कितना है 0.4 और वाई सी की जो वैल्यू है मतलब 0.243, मतलब कि जो y given है वो 0.4 से तो कम है लेकिन 0.243 से ज़्यादा है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा डेप्थ दिया हुआ है, जो हमारा डेप्थ दिया हुआ है वो क्या है, वो कहीं यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब कि एनडीएल से नीचे लेकिन सीडीएल से ऊपर। वैल्यूज़, वैल्यूज़ देखिए आप, ठीक, मतलब एनडीएल से तो जो है वो नीचे होगा लेकिन सीडीएल से ऊपर होगा। तो ये जो कर्व होता है, ये टाइप ऑफ कर्व जो है वो एम टू कर्व होता है, एम वन एम टू, देखो एम टू कैटेगरी में जा रहा है तो ये होगा एम टू कर्व, ठीक। इस चीज़ के लिए मैं आपको एक और, अ, एक और वो टेबल आपको दिखा देती हूँ जिस, जिस टेबल में ये बताया गया है। वैसे एम टू कर्व है तो आप यहाँ पे ये बोलेंगे कि एम टू प्रोफाइल है और यही आपका रिक्वायर्ड आंसर है, ठीक। तो अभी आप क्या करिए, वो टेबल देख लीजिए जो आप लोगों को, अ, ये टाइप ऑफ प्रोफाइल जहाँ से देखना है। वैसे तो याद करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी वो टेबल ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, उस टेबल को अब आप देखेंगे, ठीक है।
हम्म, हेलो, हाँ, अब आप लोग देखिए कि ये जो है आ, किस ये ये वही टेबल है जिस टेबल के बारे में मैं आप लोगों को बता रही थी। इस टेबल में देखिए ये वाला कर्व हमने डिस्कस किया, ये देखिए, ठीक। वैसे टेबल याद करने की ज़रूरत नहीं होती, धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको खुद ही ये बात समझ में आने लगेगी। तो एम टू प्रोफाइल है तो यही आपका रिक्वायर्ड आंसर है, ठीक है। इसके बाद हम लोग ब्रेक इन ग्रेड्स सीखेंगे, ठीक। ब्रेक इन ग्रेड्स के क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। तो ब्रेक इन ग्रेड्स होता क्या है ये आप लोग जान लीजिए, इसके बाद आ, मैं आप लोगों को उसका एग्जाम्पल करवाऊंगी। ब्रेक इन ग्रेड्स क्या होता है कि आ, जैसे अब हर जगह एक ही स्लोप के साथ तो आप लोग नहीं बना सकते हैं, आ, पूरा जो प्रोफाइल बनाना है, कोई भी आपको रिवर रिवर के पास में जैसे कुछ भी बनाना है, कोई भी स्ट्रक्चर बनना है, वो शुरुआत से लेकर अंत तक एक ही स्लोप के साथ नहीं बन सकता है, क्योंकि हर जगह सेम सरफेस अवेलेबल नहीं होता है। तो कहीं कहीं पे क्या करना होता है कि हमें स्लोप को चेंज करना पड़ता है, बेड स्लोप को चेंज करना पड़ता है। अब जब हम लोग बेड स्लोप को चेंज करेंगे तो इतना बात तो अब आप लोगों को बिल्कुल समझ में आने लगा होगा कि अगर बेड स्लोप चेंज होता है तो प्रोफाइल भी चेंज हो जाता है, किस तरीके का प्रोफाइल बनना है ये चेंज हो जाता है। अब सपोज़ हमने क्या किया, हम पहले आ, हम पहले एम वन प्रोफाइल पे काम कर रहे थे, एम वन प्रोफाइल पे कर रहे थे, हमारा जो आ, जो एक्चुअल डेप्थ था वो सबसे ऊपर था, हमारा एन डी एल उससे नीचे था और सबसे नीचे जो है वो सी डी एल था। अगर ऐसी कंडीशन पे हमने कोई स्ट्रक्चर बना दिया था, फिर हमने क्या किया, स्लोप को एकदम बढ़ा दिया, बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। जब स्लोप को हमने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया तो क्या हुआ, पहले क्या था, वेलोसिटी कम थी क्योंकि माइल्ड स्लोप था। अब क्या हुआ, स्लोप हमने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, क्रिटिकल स्लोप से भी ज़्यादा बढ़ा दिया उस स्लोप को, तो जो अभी जो प्रोफाइल बनने लगा, सपोज वो बनने लगा एस टू बनने लगा। जब एस टू बनने लगा प्रोफाइल हमारा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वेलोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अब पहले जो डिज़ाइन था वो वेलोसिटी कम के लिए डिज़ाइन था, अभी जो डिज़ाइन हो गया वो वेलोसिटी बहुत ज़्यादा के लिए डिज़ाइन हो गया। तो ऐसा करने में क्या होगा, हमारा जो जो डेप्थ है वो नॉर्मल डेप्थ से, नॉर्मल डेप्थ मतलब सब क्रिटिकल डेप्थ से सुपर क्रिटिकल डेप्थ में ट्रांसफ़र हुआ, ठीक, एकदम से चेंज हुआ। तो क्या यह डेप्थ हमारी फिजिकल कंडीशंस के हिसाब से फीजिबल है, क्या ये चेंज फीजिबल है? इसी तरह मैंने अभी आपको जो एग्जांपल दिया वो क्या था, सब क्रिटिकल से सुपर क्रिटिकल की ओर था। अगर सुपर क्रिटिकल से सब क्रिटिकल की तरफ होता तो अभी आप लोग यूनिट फोर पे एक फिनोमिना पढ़ेंगे, जंप फिनोमिना। जंप फिनोमिना क्या होता है कि जब हमारा जो फ्लो है वो सुपर क्रिटिकल से सब क्रिटिकल की तरफ जाता है तो जंप फॉर्म होता है। जैसे कि डेप्थ आपका कम है, ये आपका सुपर क्रिटिकल का डेप्थ था वाटर का, ये आपका बेस है और ये आपका सब क्रिटिकल है। तो जब ये इधर से इधर जाएगा तो ये इसको टच करने की कोशिश करेगा और यहाँ पे क्या होगा, जंप फॉर्म होगा। तो अगर अगर आप कोई भी हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो उसमें जंप का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जंप क्या होता है, एक तरीके का एनर्जी डिसिपेटर होता है, एनर्जी को ख़त्म करता है वो, ठीक है। इसकी अपनी अलग रिक्वायरमेंट है, इसके अलग यूज़ हैं, लेकिन ये रिक्वायर्ड नहीं होता है किसी भी हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर के लिए। जहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट है वहाँ पे हम इसे प्रोड्यूस करते हैं। तो जो मतलब डेप्थ वगैरह अवेलेबल हो जाती हैं, वो जो ग्रेड हम लोग देना चाह रहे हैं, जो स्लोप हम लोग देना चाह रहे हैं, क्या वो फीजेबल है उस पर्टिकुलर सिचुएशन पे, ये देखने के लिए हमें ये डिफाइन करना होता है कि कौन सा कर्व पहले है और कौन सा कर्व बाद में है। तो अगर ब्रेकिंग ग्रेड देखें तो ब्रेकिंग ग्रेड का मतलब होता है ग्रेड में ब्रेक, मतलब कि स्लोप में ब्रेक, मतलब एक पॉइंट होगा, उस पॉइंट के पहले जो है ब्रेक स्लोप दूसरा होगा, उस पॉइंट के बाद जो है वो स्लोप दूसरा होगा। जैसे कि कोई भी स्लोप हो सकता है, माइल्ड से स्टीप की तरफ, स्टीप से माइल्ड की तरफ, माइल्ड से हॉरिजॉन्टल की तरफ, हॉरिजॉन्टल से माइल्ड की तरफ, कोई भी कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं। एक दो तीन कितने भी ब्रेक इन ग्रेड्स हो सकते हैं, ठीक। एक चीज़ और, माइल्ड माइल्डर, स्टीप स्टीपर, ये भी आपस में कंपैरिजन हो सकता है। माइल्ड और माइल्डर में क्या डिफरेंस होगा? माइल्ड ऑलरेडी सब क्रिटिकल डेप्थ, सब क्रिटिकल डेप्थ के साथ होने वाला फ्लो है, और माइल्डर मतलब कि हमारा जो है वो भी सब क्रिटिकल ही है, लेकिन माइल्ड के कंपैरिजन में माइल्डर में जो नॉर्मल डेप्थ होगी वो और ऊपर होगी। इसी तरह अगर आप स्टीप और स्टीपर को कंपेयर करें तो स्टीप और स्टीपर में क्या होगा कि स्टीप जो है वो ऑलरेडी सुपर क्रिटिकल डेप्थ चल रहा है और स्टीपर में क्या है वो भी एक सुपर क्रिटिकल डेप्थ है, लेकिन स्टीप के कंपैरिजन में स्टीपर का जो डेप्थ होगा वो क्या होगा, और कम होगा, ठीक। उसमें जो नॉर्मल डेप्थ लाइन है वो क्रिटिकल क्रिटिकल डेप्थ से अगर पहले मतलब स्टीप में क्रिटिकल डेप्थ से थोड़ा नीचे है तो स्टीपर में वो क्रिटिकल डेप्थ से और ज़्यादा नीचे होगी, उसमें जो अवेलेबल डेप्थ है वो और ज़्यादा कम होगी स्टीपर में। एक चीज़ और, ब्रेकिंग ग्रेड्स में अगर आप लोग एक बात देखें तो नॉर्मल डेप्थ तो चेंज हो जाएगा, क्योंकि स्लोप चेंज होता है तो नॉर्मल डेप्थ चेंज हो जाएगा, लेकिन जब आप लोग वाईसी की वैल्यू निकालेंगे, मतलब क्रिटिकल डेप्थ की वैल्यू निकालेंगे, तो आप लोगों की बात ध्यान होगी कि Q square by G equal to A cube by T. तो क्यू और जी और टी इस पर डिपेंड करता है वाईसी की वैल्यू। कहीं भी वाईसी की वैल्यू जो है वो स्लोप पर डिपेंड नहीं करती है। जब स्लोप पर डिपेंड नहीं करती है तो मतलब आप स्लोप कितना भी चेंज कर दें वाईसी की वैल्यू चेंज नहीं होती है। मतलब कि जब आप एक ग्रेड एक स्लोप से दूसरे स्लोप में जाएंगे तो भी आपका वाईसी का वैल्यू जो है वो बेड स्लोप के रेफरेंस में उतना ही डेप्थ पर होगा, वो चेंज नहीं होता है। मतलब ब्रेकिंग ग्रेड्स के क्वेश्चंस में आपको वाईसी का वैल्यू कैलकुलेट एक बार करना होता है, बार बार कैलकुलेट नहीं करना होता है। लेकिन why not का वैल्यू आपका डिपेंड करता है स्लोप पर, तो आपको स्लोप जैसे ही चेंज होगा उस जगह पर तुरंत आपको why not का वैल्यू जो है वो चेंज करने में बोला जाएगा। ठीक है, तो अभी आप इसका एक न्यूमेरिकल भी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक, thank you students.